Good morning all of you. Welcome you all student in our Ascent online class. आज की हमारी क्लास है क्लास थर्ड के लिए और आज का हमारा सब्जेक्ट है जीके। तो बच्चों आप अपनी जीके की बुक निकालिए। आज हम चैप्टर रीड करेंगे कौन सा? आज हम चैप्टर रीड करेंगे चैप्टर नंबर ट्वेंटी टू। अपने ट्वेंटी वन है जो पढ़ लिया है, आज अपन ट्वेंटी टू जो कि आपके पेज नंबर ट्वेंटी नाइन पर है, मेकिंग वर्ड्स मतलब शब्दों को बनाना। तो ऐसा क्या है, इसमें आपके जम्बल्ड वर्ड दिए हुए हैं, मतलब उसी स्पेलिंग को घुमा के लिखी हुई है, तो उसको रीसेट करके उसको रीअरेंज करके उस स्पेलिंग को वापस है जो उसकी राइट करेक्ट स्पेलिंग है वो लिखनी है। Look at the pictures and arrange the jumbled words. चित्रों को देखें और उनको उन शब्दों को व्यवस्थित करें। तो यहाँ पे देखो आपको क्या करना है, ये स्पेलिंग आप पढ़ो और फोटो भी देख लो साथ में, ताकि पता चल जाए कि ये स्पेलिंग है किसकी। तो ये मेट्रो ट्रेन है, तो मेट्रो ट्रेन की स्पेलिंग यहाँ पे देखो, स्पेलिंग के सारे हैं जो लेटर्स तो एकदम सही है, लेकिन उनका स्थान सही नहीं है क्योंकि उसको गड़बड़ी करके लिखा हुआ है। तो देखो O R T M E, तो इसमें से ही अपन को मेट्रो की स्पेलिंग बनानी है, तो M E T R O metro. दूसरा है आपके ये देखो लैम्ब है, है ना। लैम्ब क्या होता है, ये भेड़ का बच्चा होता है। सिप, सिप होती है भेड़ और सिप का बच्चा होता है, सिप का जो यंग वन होता है उसको लैम्ब बोलते हैं। तो लैम्ब की स्पेलिंग यहाँ पे देखो कैसे गड़बड़ी करके रखी हुई है, एम बी ए एल ऐसे लिखी हुई है, लेकिन अपन इस स्पेलिंग को रीअरेंज करेंगे तो कैसे लिखेंगे, L A M B lamb. फिर थर्ड में आपके देखो फोटो देखो किसका फोटो है, दूध की गिलास भरी हुई है, तो गिलास के अंदर क्या है, दूध है। दूध को इंग्लिश में बोलते हैं मिल्क, तो मिल्क की स्पेलिंग आपको यहाँ पे लिखनी है। देखो यहाँ पे कैसे लिखी हुई है स्पेलिंग एल के एम आई, इस स्पेलिंग को रीअरेंज करके लिखनी है तो कैसे लिखेंगे, एम आई एल के मिल्क। फिर अगला नंबर है आपके सिंथॉल साबुन का स्पेलिंग सोप है, सिंथॉल सोप है, तो सोप की स्पेलिंग क्या होती है, इसमें देखो आपके क्या लिखी हुई है ओ एस ए पी लेकिन इसको अपन को करेक्ट स्पेलिंग बनाने के लिए एस ओ ए पी ऐसे लिखनी पड़ेगी, है ना? फिर अगला नंबर है आपके, देखो फोटो किसका है, मछली का, फिश का। तो यहाँ पे देखो एच आई एफ़ एस पूरी स्पेलिंग गड़बड़ की हुई है, क्योंकि वहाँ पे इसके, इसका जो स्थान है वो इसका नंबर नंबर है जो सही नहीं है। तो इसको अपन रीअरेंज करके कैसे लिखेंगे? F I S H fish. अगला नंबर है आपके पार्क। ये पार्क की फ़ोटो है देखो, जिसमें एक स्लाइड रखी हुई है और बहुत सारी हरियाली छाई हुई है। तो पार्क की स्पेलिंग है जो के ए आर पी ऐसे करके लिखी हुई है। इसको अपन रीअरेंज करके कैसे लिखेंगे? पी ए आर के पार्क। इसी में से सेट करके लिखनी है। फिर आगे है अम्ब्रेला की स्पेलिंग। अम्ब्रेला की स्पेलिंग देखो कैसे लिखी हुई है, L E R U M B L A, लेकिन इसकी करेक्ट स्पेलिंग क्या होगी? U M B R E double L A ऐसे होगी, है ना। फिर पैरोट की स्पेलिंग कैसे लिखनी है? पैरोट का ये फोटो है और ये पैरोट की स्पेलिंग इसको जम्बल्ड है, इसको रीअरेंज करना है। तो P A R R O T parrot. फिर अगली है लॉयन। लॉयन की स्पेलिंग कैसे लिखी हुई है? एन I L O, लेकिन कैसे बनेगी? L I O N lion. फिर अगला है आपके नाइफ। नाइफ मीन्स चाकू। तो एफ़ आई के एन ई कैसे लिखी हुई है? गड़बड़ की हुई है, इसी में से बनाएँगे K N I F E knife. फिर है सनफ्लावर यानी सूरजमुखी। तो सूरजमुखी की स्पेलिंग कैसे लिखी हुई है? R E R W E O L F N U S. इसको रीअरेंज कैसे करेंगे? S U N F L O W E R. फिर लास्ट है आपके स्टिक। स्टिक की स्पेलिंग कैसे लिखी हुई है? के सी एस टी आई, लेकिन इसको अपन रीअरेंज कैसे करेंगे? S T I C K stick. तो ये आपके चैप्टर होता है कंप्लीट। पेज नंबर ट्वेंटी नाइन पर चैप्टर है ट्वेंटी टू मेकिंग वर्ड्स। तो बच्चों आपको ये वाला काम अपनी नोटबुक में करना है और कॉपी चेक करवानी है। ठीक है बच्चों, थैंक यू.